ओ भाई साहब, ओ बहुत तेज है, बहुत तेज। हाँ हाँ, जिमनी लिया मैंने। भाई साहब आगे का मौसम देखो भाई, क्या कहर ढा रहा है मौसम। उधर देखो कितने सारे वाटरफॉल है, देख रहे हो वहाँ पे चारों तरफ ग्रीन ही ग्रीन है और हमने भी ग्रीन पहन रखा है। रूट इतना सीनिक है, इतना ज़बरदस्त है, मज़ा आ रहा है यहाँ पर। कैमरामैन जल्दी फोकस करो। तो एक नए अंदाज में आज का जो ये व्लॉग है हम शुरू कर रहे हैं। और वैसे ये वाला जो डायलॉग है काफ़ी फेमस हो गया इंस्टाग्राम पर। तो हम हैं निज़ामपुर में, जो कि महाराष्ट्र में है, और आपने देखे होंगे पिछले व्लॉग हम कर रहे हैं मानसून ओडिसी, और ये है hotel Siddhi AC non AC। तो कल का जो दिन था दोस्तों बहुत ही गजब का रहा। अगर आपने पिछला व्लॉग नहीं देखा है तो जाके ज़रूर चेकआउट करिएगा। हम गए थे खुम्बे वाटरफॉल, हालांकि देख नहीं पाए थे, लेकिन मज़ा आपको देखकर बहुत आएगा। और आज हम जा रहे हैं varandha ghat, जो कि यहाँ से 78 किलोमीटर है। तो आज भी मज़ा आने वाला है, तो आज का व्लॉग भी एंड तक ज़रूर देखिएगा। बाकी यहाँ पर हमारी जो बाइकें हैं वो खड़ी हुई हैं, ये देखिए, ये है दादा की मॉन्स्टर 2500 सीसी, ये है हमारी टाइगर, शानदार टाइगर जिसको कि मैं चेतक बोलता हूँ, ये है रॉयल एनफील्ड सनी भाई की, और ये है KTM 390, छपरी लोगों की पहली पसंद। <laughs> वैसे इसको ये वाला टैग मिल चुका है। ये देखो मन्नी और सनी दोनों भाई आ चुके हैं। तो भाई कल की राइड कैसी रही?
अमेजिंग, मजा
मज़ा आया ना?
बारिश वाली राइड।
मजा,
बारिश वाली, पता नहीं पानी कहाँ कहाँ तक घुस गया था, हमारे अंदर तक घुस गया था।
सच में।
चलो फटाफट ब्रेकफास्ट करते हैं और स्टार्ट करते हैं आज का दिन। पूरी भाजी मंगाई है, कौरमा भाजी है, थोड़ी सी प्याज है, और ये है आलू की सब्ज़ी, और ये क्या है?
तरी हुई।
ये तरी हो गई तरी।
ये एक और आ गई लो। ये देखो भाई, हमने सारा सामान जो हमारा गीला हो गया था रात को, सब कुछ बेड पे लगा के पंखा चला दिया था। अभी पंखा जस्ट अभी बंद किया है। इधर देखो पैंट वैंट सब चीज़ गीली हो गई थी, थोड़े थोड़े तो सूख गए।
लग तो रहा है सूख गया थोड़ा।
हेलमेट हमने उल्टे रख दिए थे जिससे कि हवा लग जाए अंदर और थोड़े से सूख जाए। जैकेट वो रही मेरी, पैंट वो रही। बाकी चलते हैं रूम के अंदर जहाँ पर हम सोए थे, वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखो जी, ये रहे दादा हमारे और सनी भाई, नमस्कार।
नमस्कार।
रूम इतना बड़ा नहीं है लेकिन फिर भी ठीक है यार, 4 लोग सो गए, एक गद्दा नीचे मिल गया था, यहाँ पे सो गए। इसकी चादर कहाँ गई?
चादर उधर गद्दी के नीचे।
उधर <laughs> नदी <laughs> तो ये रहे भाई अपने,
यार हमको छोटे से गांव में जगह मिल गई, वो बड़ी बात है।
हाँ ये बात है, निज़ामपुर।
बहुत छोटा गांव है ये।
और एसी वाला रूम मिल गया, वो सबसे बड़ी बात है।
हाँ, एसी मिल गया।
कितने का पड़ा था ये?
ये है पड़ा 1600।
1600 में
1600 दादा ने पे किए ना।
हमारा स्पॉन्सरशिप है, राइड है ये। दादा सब पे कर रहे हैं, ना दीपक भाई पे कर रहे हैं, ना मनी पे कर रहे हैं, ना ही मैं पे कर रहा हूँ। दादा thank you दिल से आपको।
कोई बात नहीं बेटा, बिल बाद में फटेगा।
तो भाई गाड़ियाँ सेट हो चुकी हैं, अब आगे बढ़ते हैं। लेकिन सीन ये हो गया है कि भाई मनी की बाइक जो है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रही है, तो अब वो वापसी जा रहा है। यहाँ से 100 किलोमीटर पुणे है, तो इसकी गाड़ी तो स्टार्ट करवा दी है। हम आगे जाएंगे varandha ghat, सनी भाई और पृथुदा और मैं। बाकी नमस्कार भाई साहब। <laughs> चल यार मिलेंगे, ठीक है?
कल आ जाओ, कल आ जाओ, कल मिलते हैं।
हाँ कल मिलते हैं, ठीक है, ओके, आराम से जाइए भाई।
यस
<laughs> एक्चुअली क्या है, ये वाली जो बाइक है ना यहाँ पे ठीक नहीं हो रही है कहीं पे भी।
चलो कल आओ, कल मिलते हैं।
हमने एक दो मैकेनिक वगैरह को दिखाया, निकलो निकलो निकलो, तो ये घर जा रहा है, निकल जाएगा, 100 किलोमीटर, दिक्कत नहीं है कोई। तो नॉन स्टॉप जाना पड़ेगा बस इसको। जय माता दी, हर हर महादेव, let's go. अभी तो हालांकि बारिश काफ़ी कम है, अगर इतनी होती रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तेज़ हो जाती है जैसे कल हुई भाई साहब, कल तो भयंकर हो गई थी, तो उस टाइम प्रॉब्लम होती है। सब कुछ भीग गया, सब कुछ ख़राब होने की कगार पे आ गया, जितने इलेक्ट्रॉनिक्स थे सब में पानी गया। हालांकि अपना लैपटॉप और कुछ चार्जर्स वगैरह में नहीं गया, ये शुक्र है। जो पीछे मेरे बैग में जितनी भी चीज़ें थी ना सब भीग गई। हाँ, महाराष्ट्र इन मानसून कठिन है यार। एक्चुअली क्या है, आप शूट नहीं कर सकते, हमेशा भीगे रहते हो। अगर बाइक पे हो, गाड़ी में हो तो क्या ही फ़र्क पड़ता है। फुल कर देना,
अरे फिर
फुल,
स्कैनर ना।
हाँ बस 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 बस,
1100 कर दो पूरा।
आ जाओ, रॉकेट उड़ा दो। हाँ हाँ, क्या मौसम हो गया अब। हाँ रोड ब्लॉक है, बारिश है आगे बहुत तेज।
बहुत बारिश है
कहाँ है अभी, थोड़ी ना है, हाँ आगे है।
आगे आगे।
थार खड़ी है, थार पेट्रोल पंप पे। तेज हो गई बारिश और ज़्यादा, फिर दोबारा से माइक अडेप्टर में पानी ना घुसे बस। देर टपाटप शुरू हो गई अब। हालांकि सिलिकॉन लगा रखा है मैंने। ओ हो हो, ये तो बहुत तेज हो गई। चलो चलो चलो, रुकना नहीं है, ना ना रुकना नहीं है। Riders on the storm. <laughs> दे झमाझम दे झमाझम। अब अंदर तक पानी जाना स्टार्ट हो गया है। हाँ कच्चे में भी घुस गया। आगे गड्ढा है, आगे गड्ढा है। ये खराब रास्ता आ गया पूरा बजरी वाला। ओ भाई हाँ, पूरा हैंडल बार हिल रहा है। रोड देखो दोस्तों कितना ख़राब है इस टाइम, यहाँ पर पानी भरा हुआ, गड्ढे ही गड्ढे हैं। वो देखो वहाँ पर कितने सारे वाटरफॉल निकल रहे हैं उधर पहाड़ के ऊपर से। हाँ हाँ वही मैं देख रहा हूँ। सो गाइस जो बारिश हो रही है ना, थोड़ी थोड़ी दूर पे मिल रही है, कभी धूप आ रही है कभी छाँव आ रही है। मौसम ऐसा ही है, बिल्कुल बेईमान सा हो चुका है। ओ ये गलत है दादा, यहाँ से लेफ्ट ही लो, लेफ्ट में रखो थोड़ी गाड़ी। हाँ लेफ्ट में रखो, उधर पानी भरा हुआ है, ज़्यादा तेज नहीं, क्योंकि दिख भी नहीं रहा ना ज़्यादा। हाँ भाई साहब आगे का मौसम देखो भाई, क्या कहर ढा रहा है मौसम। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही अब तो। फोन आपने लगा ही रखा है क्या? अच्छा, पानी तो नहीं घुसेगा? हाँ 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 हाँ। ओ भाई साहब, ओ बहुत तेज, अब बहुत तेज, आराम से दादा। ये तो झमाझम ताबड़तोड़ हो गई, खतरनाक वाली, अभी तक की सबसे तेज मिली है। महाड़ शहर, रत्नागिरी सीधा है, पणजी सीधा है। एक तो हवा भी तेज है, एक साइड धकेल रही है। रुकना दादा, चलो चलो, जितना खींच लेता हूँ तो पूरे गीले। अच्छा यहाँ कहाँ रुकेंगे, कोई फायदा नहीं है।
स्टार्ट नहीं हो रही, बहुत बढ़िया। <laughs> दोनों भाई एक जैसे हो तुम। लो उसकी स्टार्ट नहीं हो रही। और बारिश देखो भाई साहब, सब भीग गया। तो बस टाइम हो गया है 12:43 और यहाँ से अभी varandha ghat मेरे ख्याल से होगा 40 किलोमीटर के आसपास। 78 था टोटल आज का जो डिस्टेंस है। मानसून में बाइक चलाना यार बहुत मुश्किल काम है। साला कपड़े गीले, ये गीला वो गीला, अंदर से इरिटेशन वो होती है अलग से। आगे भी पानी है, पीछे भी पानी है, राइट भी पानी है, लेफ्ट भी पानी है। रत्नागिरी सीधा भोर जाना में लेफ्ट।
Tiger tiger tiger. नमस्कार, आपका बहुत चैनल देखता हूँ मैं, सब कश्मीर का सब देखा है।
हेलो, अच्छा ओके, मैंने सोचा ऐसे ही रोक रहे हो।
अपना जिमनी लिया, फैमिली के साथ भी गए, सब देखा है।
हाँ हाँ, जिमनी लिया मैंने। अरे thank you thank you thank you.
मैं उधर रुका था आपके लिए, ट्रिप में था ना।
<laughs> अच्छा thanks a lot.
Helmet निकालेंगे तो पहचान में आएंगे।
<laughs> उतार, चलो चलो जी, अच्छा लगा मिलके।
सब देखा सर।
तो भाई यहाँ पर देखो ये नदी है, कोई नदी का नाम तो खैर अपने को पता नहीं है, लेकिन पूरा का पूरा पानी इसका मटमैला हो रखा है इस टाइम। ये देखो आसपास ग्रीनरी कितनी है। यहाँ पे इसलिए रुके कि काफ़ी अच्छा नज़ारा लग रहा था। ये देखो फ़ोन के अंदर देखो क्या सही लग रहा है ना, ज़बरदस्त। तो यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ वगैरह ले रहे हैं हम घास के अंदर घुस घुस के। सो गाइस यहाँ पर अपनी जो किस्मत है फिर दोबारा से एक बार दे देती है धोखा। जी हाँ, अपना जो माइक एडाप्टर है वो काम करना बंद कर देता है। शायद पानी वगैरह जाने की वजह से उसमें कोई दिक्कत आ जाती है और ऑडियो बिल्कुल भी कैप्चर नहीं होती है। कभी कभी हालांकि कैप्चर हो भी जाती है, लेकिन एक कांड दोस्तों और हो चुका है। जी हाँ, अपना जो साइड स्टैंड है उसकी स्प्रिंग निकलकर कहीं पर गिर जाती है, जिसकी वजह से अपना साइड स्टैंड बिल्कुल हवा में लटक जाता है और चलाना बाइक को काफ़ी मुश्किल हो जाता है। थोड़ी दूर चलकर हम एक मैकेनिक को भी दिखाते हैं, लेकिन कोई सॉल्यूशन हो नहीं पाता है। तो थक हार कर हम लगाते हैं इंडियन जुगाड़ और साइड स्टैंड को बांधते हैं रस्सी से और बढ़ चलते हैं आगे की तरफ।
हेलो
इधर बोलना है, इधर है ना माइक।
हेलो हेलो हेलो, हाँ जी हाँ जी, आवाज़ आ रही है?
पता नहीं किस रूप में तुझको नारायण मिल जाएगा। ये देखो जगह जगह वाटरफॉल यहाँ पे भी निकले हुए हैं। कितने वाटरफॉल दिख रहे हैं यार, कितने। एक ये रहा। एक्चुअली यार बारिश भी हो रही है, ऊपर से यहाँ पे ना पतला रास्ता है, यहाँ पे खड़ी करेंगे बाइक तो फोटो भी नहीं आनी, कोई ना कोई गाड़ी आ जाएगी। और ऊपर से मेरा जो साइड स्टैंड है वो टूट गया है। ए बाबा तुम्हें कोथाय आছি? यहाँ से varandha ghat कितना है? varandha
अभी शुरू हुआ है।
ये शुरू हुआ है, कितना किलोमीटर होगा?
14।
14। ऊपर कुछ है रहने वगैरह का? होटल है ऊपर? होटल खाने का है, रुकने का नहीं है?
क्या खाने का है? है ना, भोर में 55 किलोमीटर।
भोर में है। 25 55, ओके
55, 55।
और में होएगा।
ठीक।
तो दोस्तों यहाँ से varandha ghat रह गया है 10 या 12 किलोमीटर और जो घाट सेक्शन है वो शुरू हो चुका है और अब आ रहा है ज़बरदस्त वाला मज़ा, क्योंकि ग्रीनरी भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और साथ ही साथ जो लैंडस्केप में चेंज आया है वो तो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल है। चारों तरफ हरियाली ही हरियाली देखने को मिल रही है और मौसम भी काफ़ी सुहावना हो गया है।
हो ये देखो जी, ये आ गए हम बिल्कुल टॉप में। ओ भाई साहब क्या जगह है। अरे यार ये खोलना स्टैंड। एक ये बीमारी और होगी है, अब पता नहीं यार आवाज़ रिकॉर्ड भी नहीं हो रही है।
भगवान।
धुत, एक नंबर जगह है। अभी आ रही है बारिश, आगे कुछ ढाबे वगैरह है तो वहाँ पे चलते हैं। ओहो पत्थर आए हुए हैं यहाँ पे ऊपर से। तो भाई जैसा कि आपने देखा कि हम पहुँचे थे varandha ghat और हमने काफ़ी वेट किया, तो यहाँ पर हमें ना एक बहुत ही शानदार ड्रोन शॉट मिल चुका है। बाकी थोड़ा सा मौसम क्लियर हुआ है लेकिन बारिश नहीं रुक रही है बिल्कुल भी, होती है थोड़ी सी रुकती है फिर स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ का मौसम ऐसे ही चल रहा है। यहाँ पर हाईवे की साइड पर ही हम रुके हुए हैं, तो यहाँ से बता रहे कि 10-12 किलोमीटर एक स्टे ऑप्शन है रुकने का, तो हो सकता है हम वहाँ पे रुके या फिर सीधा पूना निकल जाए। लेकिन ये जो नज़ारा है ना देख के भाई साहब दिल खुश हो गया। ये देखो चारों तरफ ग्रीन ही ग्रीन है और हमने भी ग्रीन पहन रखा है, मज़ा आ रहा है। और उधर देखो कितने सारे वाटरफॉल हैं, देख रहे हो वहाँ पे, वो देखो एक यहाँ पे है, एक इसके पीछे भी है। तो जस्ट थोड़ी देर पहले ना मैंने एक ड्रोन शॉट लिया है, वो आप देखो भाई साहब देख के मज़ा आ जाएगा, नेक्स्ट लेवल है।
यहाँ से हम आए थे तो वहाँ पर थोड़ी देर खड़े हुए, लेकिन भाई बारिश आ गई, फिर आगे आ गए थे इन ढाबे वालों के पास। तो यहाँ पर यार चाय वगैरह आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। वैसे पराठे शराठे तो आपको मिलेंगे नहीं, महाराष्ट्र में ज़्यादातर आपको मिलता है वड़ा पाव, तो हर जगह वड़ा पाव तो मिल ही जाएगा और चाय मिल जाएगी। हाँ भाई यहाँ पे मिलेंगे क्या वड़ा पाव चाय मिलेगा ना बस?
बिल्कुल, वड़ा पाव चाय सब मिलेगा, मैं दूंगा 20 रुपए।
<laughs> 20 रुपये। हाँ चलो ठीक है यार, ऐसी जगह आके ये सामान।
अरे
ओ भाई साहब क्या लेके भाग गया वो सारे आगे, वो फाड़ने लग गया था।
फाड़ने लग गया देखो। हाँ ये देखो, हाँ ये देखो, फाड़ा उसने।
सीरियसली? ओ भाई साहब ये फाड़ दिया। वो तुम्हारा ढक्कन भी खुला।
कहाँ गया बे? तेरी भैन दी तेरी दी।
<laughs> बच के रहना रे बाबा, बच के रहना रे।
बाबा बच के रहना रे।
चलो यार बटाटे बड़े खाते हैं और फिर निकलते हैं यहाँ से। ओके गाइस, तो शाम के 5:30-6 बज चुके हैं, बारिश नहीं रुक रही है। तो अब हम, दादा ने तो पैक कर लिया, मैं तो ऐसे ही चल रहा हूँ भाई, और ये भी ऐसे ही चल रहा है। बाकी यहाँ के शॉर्ट्स वगैरह अच्छे आ गए, मज़ा आ गया। और मानसून में आए तो यार ये सब चीज़ तो मिलेगी मिलेगी, ये सब क्या बारिश मिलेगी। जब हमने एक्सट्रीम समर राइड करी थी तो हमें मिली थी क्या, धूप मिली थी एक्सट्रीम वाली 56 डिग्री। और अब देखो बारिश ही बारिश, बारिश ही बारिश भाई, चारों तरफ बारिश। चेक कर, बढ़िया लगा महाराष्ट्र अभी तक तो। तो गाइस यहाँ पर फिर दोबारा हम रुक गए हैं और जगह जगह यार रुकते हुए जा रहे हैं, फोटोग्राफी करते हुए जा रहे हैं। भाई को क्या हो गया, फ्लैशर मार रहा है ये। ऑल INDIA परमिट क्या बोल रहा था?
वीडियो दे दो ना, बोला
<laughs> वीडियो दे दो। एक बार मैं आपको लेक दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम रुके, देखो भाई क्या सही लेक है और कलर देखो पानी का, ब्यूटीफुल लेक है। अभी हल्की हल्की बारिश हो रही है, नहीं तो यहाँ पे ड्रोन उड़ाते हैं और अंधेरा भी हो रहा है थोड़ा थोड़ा। तो अगर हमें होटल मिल जाता है यहाँ पर तो आसपास ही होटल लेंगे और फिर दोबारा से सुबह हम फोटोग्राफी वगैरह करेंगे इस रूट पे, क्योंकि रूट इतना सीनिक है, इतना ज़बरदस्त है, मज़ा आ रहा है यहाँ पर। और जगह जगह हम रुकते हुए जा रहे हैं, मतलब यार 50-60 किलोमीटर जाते हैं और पूरा दिन निकल जाता है।
अगर आप दीपक भाई के साथ आओगे तो आप 3 किलोमीटर पे 1 घंटा जाएगा, वो भी किस लिए?
हाँ अब जाएगा।
वीडियोग्राफी फोटोग्राफी आपको भी इंटरेस्ट आएगा।
और यहाँ पे रूम कहाँ मिलेगा? रूम मिलेगा? ओके ठीक लग रहा है यार ये तो।
बाइक का कोई टेंशन नहीं, इधर भी कोई भी नहीं जाएगा।
हाँ हाँ। अरे ये तो रूम क्या रूम है ये तो डॉर्मेट्री लग रही है मुझे। यहाँ तो लगता है मंडली रुकती होगी।
<laughs> ऐसा नहीं,
इतना इतना बड़ा रूम है ये तो। दो यहाँ एक एक बेड पे तीनों सो जाएंगे <laughs> फैल के।
फैल के सोएंगे
ये चाहिए
अच्छा हाँ तीन
तीन ही लोग हैं ना?
हो तीनों से।
ही है।
भाड़ा वगैरह का है कितनी?
हे 1500 रुपये, 2500 रुपये।
ओके, अजून स्वस्त।
नाही, एवढंच आहे ऑप्शन, एवढंच आहे।
कितना बोल रहे हो?
वो कह रहे हैं इसका 2500 रुपये, इसका 1500 रुपये।
अच्छा
हॉटेल आहे
खाने का अभी कुछ अवेलेबल नहीं है, आपको वहाँ पे खा के आना पड़ेगा।
अच्छा, जहाँ पे मैंने पूछा है ना, ठीक है
हाँ
सार्थक
चलेगा।
हाँ, वो तिकडनंच विचारलं।
सार्थक। हाँ।
So finally guys it's time for dinner. और डिनर में देखो भाई साहब क्या क्या आ गया है। ये है महाराष्ट्र की थाली जिसमें कि मिल रहा है भैया हमें पापड़, एक तंदूरी रोटी है, सोल कड़ी है, ये दाल है ना, दाल, और ये कौन सी है फिर पता है?
दाल करी,
ये मटर पनीर।
मटर पनीर, ओके।
हाँ जी।
और ये क्या है? दही।
नहीं नहीं, ये क्या था?
ये रबड़ी सीताफल रबड़ी। ये
अच्छा रबड़ी,
सीताफल रबड़ी,
सीताफल रबड़ी है।
सीताफल की रबड़ी है ये देखो भाई,
ये क्या है?
सोल कड़ी
सोल कड़ी।
Morning or Wednesday morning I'll be going
प्यारी समझ गई समझ गई समझ गई। पापड़ खाना ना,
back to the practical life.
कैसी है खाने में?
और प्याज है, मस्त है।
Ready?